नमस्कार दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है एक बार फिर से Jobs Today में। तो दोस्तों आज जो बात करने वाले हैं बिहार विधानसभा ग्रुप डी की, जो कि इंटरव्यू में पूछे जाने वाले जो है महत्वपूर्ण प्रश्न यहाँ पे लेके आ चुके हैं। फ्रेंड्स, बिहार विधानसभा से रिलेटेड यहाँ पे जो एक और वीडियो मैंने डाल रखा है, ये जो है इस सीरीज़ की दूसरी क्लास है। अगर पहली क्लास आपने नहीं देखी है तो लिंक डिस्क्रिप्शन में आप जाके वहाँ चेक करें, या आप ऊपर आई बटन से भी ले सकते हैं। और इस वीडियो का एंड होते ही आपको स्क्रीन पे दिख जाएगा, आप वहाँ से भी देख सकते हैं। तो फ्रेंड्स देर ना करते हुए चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों आज पहली क्वेश्चन जो है फ्रेंड्स, बिहार में सर्वाधिक बैंकों शाखाएं कौन सी हैं, यानी कि बिहार में सर्वाधिक किस बैंक की जो है शाखाएं हैं, तो आपको बतानी है। इसकी राइट आंसर क्या हो जाएगी फ्रेंड्स, तो भारतीय स्टेट बैंक जो है इसकी राइट आंसर हो जाएगी। ठीक है फ्रेंड्स, तो सर्वाधिक जो है बिहार में वह भारतीय स्टेट बैंक की जो शाखाएँ हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है फ्रेंड्स, बिहार राज्य का सबसे पुराना उद्योग कौन सा है? जी हाँ फ्रेंड्स, आप लोगों को बताना है बिहार राज्य का जो है सबसे पुराना उद्योग कौन सा है। तो पुराना उद्योग में आप लोग को बताना क्या होगा इसकी राइट आंसर, इसकी राइट आंसर चीनी उद्योग हो जाएगी, क्योंकि बिहार राज्य में जो है सबसे पुराना उद्योग चीनी की होती थी, तो इसीलिए चीनी उद्योग हो जाएगी। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है, बिहार में गंगा की सबसे बड़ी सहायक नदी कौन सी है? ठीक है फ्रेंड्स, आप लोग को बताना है बिहार में गंगा की सबसे बड़ी सहायक नदी है कौन सी है। आपको यहाँ पे पूछा जा रहा है सहायक नदी कौन सी है फ्रेंड्स, इसकी राइट आंसर क्या हो जाएगी, कोसी नदी। जी हाँ फ्रेंड्स, बिहार की जो है वह सबसे बड़ी सहायक नदी जो है वह कोसी नदी है, इसकी राइट आंसर कोसी नदी हो जाएगी। ठीक है फ्रेंड्स, नेक्स्ट क्वेश्चन जो है, बिहार में सिंचाई का सबसे प्रमुख साधन क्या है? बिहार में सिंचाई का सबसे प्रमुख साधन कौन सा है फ्रेंड्स, आपको बताना है। साधन जो है सिंचाई का सबसे प्रमुख है नहर उद्योग, नहर से जो है वह सिंचाई करी जाती है। आप ये इसकी जो है राइट आंसर नहर हो जाएगी। ठीक है फ्रेंड्स, नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, बिहार की सबसे प्राचीन नहर कौन सी है? तो आप लोग को यहाँ पे पूछा जा रहा है बिहार की जो है सबसे प्राचीन नहर कौन सी है। तो प्राचीन यहाँ पे जो है नहर पूछी जा रही है, तो प्राचीन नहर में यहाँ पे जो है सोन नहर हो जाएगी। ठीक है फ्रेंड्स, इसकी राइट आंसर क्या हो जाएगी फ्रेंड्स, सोन नहर। सोन नहर जो है वह बिहार की सबसे पुरानी नदी है। ठीक है फ्रेंड्स, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। मक्खन विकास एवं सं फ्रेंड्स यहाँ पे देख सकते हैं कि थोड़ी सी मिस हो चुकी है, यहाँ पे संसाधन आ चुका है लेकिन यहाँ पे शोध संस्थान होगा। ठीक है फ्रेंड्स, तो आप थोड़ा सा देख लीजिए यहाँ पे इस क्वेश्चन जो बनती है वह है मक्खन विकास एवं संशोध संस्थान जो है वह बिहार में कहाँ है। आपको बताना है मक्खन विकास एवं संशोधन संस्थान जो है वह बिहार में कहाँ है फ्रेंड्स, तो इसकी राइट आंसर दरभंगा हो जाएगी। दरभंगा में जो है मक्खन शोध संस्थान एवं विकास संस्थान जो है है। ठीक है फ्रेंड्स, चलिए नेक्स्ट Question देख लेते हैं। नेक्स्ट Question जो है, गुरु गोविंद सिंह का जन्म कहाँ है, हुआ है? ठीक है फ्रेंड्स, आप लोग को बताना है गुरु गोविंद सिंह का जो जन्म स्थल कहाँ पे है। तो आपको जो थोड़ी सी जन्म स्थल की Question देख लेनी होगी। यहाँ पे पूछी जा रही है कि गुरु गोविंद सिंह का जो है वह जन्म स्थल कहाँ है। तो आपको बता दूँ गुरु गोविंद सिंह जो थे वह सिख गुरु थे। और इनका जन्म स्थल कहाँ फ्रेंड्स? इनका जन्म स्थल जो है वह पटना में है। इसकी राइट आंसर क्या हो जाएगी? पटना में। आपको वहाँ पे ये भी पूछा जा सकता है कि पटना में किस सिख गुरु का जो है जन्म स्थल है। तो आप सिंपली सी यहाँ पे ये भी बता सकते हैं कि गुरु गोविंद सिंह का जो है वह पटना में जन्म स्थल है। ठीक है फ्रेंड्स, चलिए नेक्स्ट Question देख लेते हैं। आपको बताना है friends doctor Rajendra Prasad, doctor Rajendra Prasad को जो है का जो है यहाँ पे जन्म स्थल पूछ रहा है। आपको बताना है डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद का जो है जन्म स्थल कहाँ है फ्रेंड्स। तो इसकी राइट आंसर हो जाएगी जीरादोई। जीरादोई जो है वह डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद का जो जन्म स्थल है। और फ्रेंड्स इनकी जो है वह जन्म हुई थी तेर तीन दिसंबर और अठारह सौ चौबीस चौरासी ईस्वी को जो है वह डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद का जन्म हुआ था। और इनकी मृत्यु जो है वह हो गई थी 28 फरवरी उन्नीस सौ तिरसठ ईस्वी को। तो ये दोनों आपको जो है महत्वपूर्ण होती है Question, तो आप जो है याद कर लिए। ये दोनों Question आपका जो है यहाँ पे बनती है, आप दोनों Question यहाँ पे अच्छे से देख लेना। ठीक है फ्रेंड्स, एक बार रिपीट कर दे रहा हूँ Question. डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद का जो है जन्मस्थल कहाँ है? तो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद का जन्मस्थल जो है वह जीरादोई में है, जो कि इनकी जन्म हुई थी तीन दिसंबर अठारह सौ चौरासी को। ठीक है फ्रेंड्स, चलिए नेक्स्ट Question देख लेते हैं। नेक्स्ट Question जो है हमारा आज का, भारत में प्रथम चरवाहा विश्वविद्यालय किस राज्य में खोला गया था? ये जो है भारत में प्रथम पूछ रहा है कि चरवाहा विश्वविद्यालय किस राज्य में खोला गया था, या आपको वहाँ पे ये भी पूछा जा सकता है कि किस राज्य में चरवाहा विश्वविद्यालय है। तो इस तरह से भी यहाँ पे जो Question बन सकती है। तो आपको बताना है बिहार, बिहार राज्य में जो है वह चरवाहा विश्वविद्यालय है, तो इसकी आपको जो है ध्यान रखनी होगी। चलिए नेक्स्ट Question जो है फ्रेंड्स, बिहार का प्रथम अंग्रेजी अखबार कौन सा है? जी हाँ फ्रेंड्स, आपको बताना है बिहार का प्रथम अंग्रेजी अखबार कौन सा है, तो आपको बताना है। तो इसकी राइट आंसर हो जाएगी फ्रेंड्स बिहार हेराल्ड अखबार जो है वह बिहार का प्रथम जो है वह अंग्रेजी अखबार है। ठीक है फ्रेंड्स, ये आपको ध्यान रखनी है। और फ्रेंड्स इसकी जो है प्रकाशन हुई थी 1875 में, ये भी आपको ध्यान रखनी है। ये भी पूछी जा सकती है कि बिहार की जो है प्रथम अंग्रेजी अखबार का जो है वह प्रकाशन किसने कितने ईस्वी में हुआ था, या ऐसे भी पूछी जा सकती है कि बिहार हेराल्ड अखबार की जो है प्रकाशन कितनी ईस्वी में हुई थी। तो ये दोनों Question में से इस तरह से बन सकती है, तो आपको ध्यान रखना है। अठारह सौ पचहत्तर ईस्वी में जो है वह प्रथम अंग्रेजी अखबार का बिहार में जो है वह प्रकाशन किया गया था। ठीक है फ्रेंड्स, चलिए नेक्स्ट Question जो है फ्रेंड्स, ज्ञानपीठ पुरस्कार प्राप्त करने वाला प्रथम बिहारी कौन था? जी हाँ फ्रेंड्स, आपको बताना है ज्ञानपीठ ज्ञानपीठ जो पुरस्कार होती है फ्रेंड्स उसे प्राप्त करने वाला प्रथम बिहारी कौन था? जी हाँ फ्रेंड्स, आपको बताना है ज्ञानपीठ पुरस्कार प्राप्त करने वाला प्रथम बिहारी कौन था फ्रेंड्स। तो आपको बताना है इसकी राइट आंसर, ज्ञानपीठ प्रथम पुरस्कार जो है प्राप्त करने वाला बिहारी जो था वह था रामधारी सिंह दिनकर। जी हाँ फ्रेंड्स, आपको बताना है कि इसकी राइट आंसर ये हो जाएगी। ठीक है फ्रेंड्स, तो आपको ये भी याद रखना है ये जो है क्या है, कहानीकार है रामधारी सिंह दिनकर। ठीक है फ्रेंड्स, आपको इससे ध्यान रखनी है। फिर से मैं रिपीट कर दे रहा हूँ, ज्ञानपीठ पुरस्कार प्राप्त करने वाला प्रथम बिहारी कौन थे? रामधारी सिंह दिनकर थे। ठीक है फ्रेंड्स, चलिए नेक्स्ट Question जो देख लेते हैं, बिहार का सर्वाधिक गंधक उत्पाद जिला कौन सा है? जी हाँ फ्रेंड्स, इसकी राइट आंसर क्या हो जाएगी? रोहतास। आप लोग को बता दूँ बिहार में जो सर्वाधिक गंधक यानी कि ये खुशबूदार चीज़ें जो है उपजाने वाला जो है जिला वह रोहतास जिला है, जो कि बिहार में है रोहतास जिला। ठीक है, तो आपको ध्यान में रखनी है, Question जो है इस तरह से पूछी जा सकती है कि बिहार की सर्वाधिक गंधक उत्पादक जिला कौन सा है, तो आपको वहाँ पे बता देना होगा कि रोहतास जो है इसकी राइट आंसर हो जाएगी। ठीक है फ्रेंड्स, चलिए नेक्स्ट Question जो देख लेते हैं आज की, बिहार की सबसे बड़ी परियोजना कौन सी है? जी हाँ फ्रेंड्स, आपको बतानी है बिहार की सबसे बड़ी पूछ रही है, क्या पूछ रही है फ्रेंड्स? सबसे बड़ी परियोजना पूछी जा रही है। बिहार की सबसे बड़ी परियोजना कौन सी है फ्रेंड्स? तो इसकी राइट आंसर क्या होगी फ्रेंड्स? इसकी राइट आंसर हो जाएगी गंडक परियोजना। बिहार की जो है वह सबसे बड़ी परियोजना क्या है फ्रेंड्स? गंडक परियोजना जो है वह बिहार की सबसे बड़ी परियोजना है। ठीक है फ्रेंड्स, नेक्स्ट Question जो है, दिल्ली की गद्दी पर बैठने वाला प्रथम बिहारी राजा कौन था? जी हाँ फ्रेंड्स, आपको बताना है कि दिल्ली की गद्दी पर बैठने वाला प्रथम बिहारी राजा कौन था। तो आपको ये, ये जो है थोड़ी सी रिलेटेड अच्छी Question यहाँ पे देखने को मिल रही है। तो आपको बताना है गद्दी पर जो है दिल्ली की गद्दी पर बैठने वाला प्रथम बिहारी राजा जो है वह था शेरशाह सूरी। ठीक है फ्रेंड्स, कौन था? शेरशाह सूरी था फ्रेंड्स। और इसने जो है वह पंद्रह सौ चालीस ईस्वी में जो है दिल्ली की गद्दी पे बैठा था। तो किसको हरा के फ्रेंड्स? तो इस ये जो है वह अकबर के पिता को यानी कि हुमायूं को हरा के जो है ये राजगद्दी पे बैठा था। ठीक है फ्रेंड्स, चलिए नेक्स्ट Question देख लेते हैं। नेक्स्ट Question जो है फ्रेंड्स वह बिहार की प्रथम महाकवि कौन थे? ठीक है फ्रेंड्स, आपको बताना है बिहार की प्रथम महाकवि पूछी जा रही है फ्रेंड्स, आपको ध्यान रखना होगा। महाकवि जो है वह कौन थे? बिहार के प्रथम महाकवि कौन थे फ्रेंड्स? आपको इसकी राइट आंसर बतानी होगी। तो फ्रेंड्स राइट आंसर इसकी विद्यापति हो जाएंगे। क्या हो जाएंगे फ्रेंड्स? विद्यापति। बिहार के प्रथम महाकवि कौन थे फ्रेंड्स? विद्यापति जो है इसकी राइट आंसर होगी, आपको लगाना होगा विद्यापति। ठीक है फ्रेंड्स, बिहार की प्रथम महाकवि विद्यापति थे। नेक्स्ट Question जो है फ्रेंड्स, बिहार में अशोक चक्र प्राप्त करने वाला प्रथम व्यक्ति कौन था? जी हाँ फ्रेंड्स, बिहार में जो है अशोक चक्र प्राप्त करने वाला प्रथम व्यक्ति कौन था? यहाँ पे जो है अशोक चक्र से रिलेटेड यहाँ पे क्वेश्चन आ रही है। बिहार में अशोक चक्र प्राप्त करने वाला प्रथम व्यक्ति कौन था फ्रेंड्स? आपको इसकी राइट आंसर बतानी है। इसकी राइट आंसर हो जाएगी स्वर्गीय रणधीर वर्मा। जी हाँ फ्रेंड्स, आपको जो है इसकी राइट आंसर मिल गई है। स्वर्गीय रणधीर वर्मा जो है वह बिहार के प्रथम अशोक चक्र प्राप्तकर्ता व्यक्ति हैं। ठीक है फ्रेंड्स, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। बिहार के प्रथम शिक्षा मंत्री कौन थे? जी हाँ फ्रेंड्स, यहाँ पे आपको बतानी है प्रथम शिक्षा मंत्री कौन थे बिहार के। यहाँ पे जो है शिक्षा मंत्री के बारे में पूछी जा रही है जो कि बिहार में प्रथम। ठीक है फ्रेंड्स, तो सर गणेश दत्त जो है वह बिहार के प्रथम शिक्षा मंत्री थे। कौन थे फ्रेंड्स? सर गणेश दत्त। आपको याद रखनी होगी, सर गणेश दत्त जो है वह बिहार की प्रथम शिक्षा मंत्री थे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। बिहार के प्रथम मुस्लिम राज्यपाल कौन थे? जी हाँ फ्रेंड्स, आपको बतानी है कि बिहार में जो है वो प्रथम मुस्लिम राज्यपाल कौन थे। बिहार के प्रथम मुस्लिम राज्यपाल कौन थे फ्रेंड्स? डॉक्टर जाकिर हुसैन जो है वह बिहार के प्रथम मुस्लिम राज्यपाल थे। ठीक है फ्रेंड्स, आपको जो है इसकी थोड़ी ड्यूरेशन बता दूं। इन्होंने जो है वो उन्नीस सौ सत्तावन से बासठ तक जो है बिहार के राज्यपाल बने थे। ठीक है फ्रेंड्स, आपको ध्यान रखनी है। बिहार के प्रथम मुस्लिम राज्यपाल डॉक्टर जाकिर हुसैन, और इन्होंने जो है वो उन्नीस सौ सत्तावन में बने थे और ये जो है बासठ तक रहे थे। ठीक है फ्रेंड्स, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। बिहार के प्रथम महिला मुख्यमंत्री कौन थे? जी हाँ फ्रेंड्स, आपको बताना है बिहार के प्रथम जो है महिला मुख्यमंत्री पूछ रही है। ठीक है फ्रेंड्स, आपको बताना है महिला मुख्यमंत्री जो है वह बिहार की कौन थे? तो कौन थे फ्रेंड्स? राबड़ी देवी। जी हाँ फ्रेंड्स, राबड़ी देवी जो है वह उन्नीस सौ संतानवे से उन्नीस सौ पाँच में तक जो है वह बिहार के प्रथम महिला मुख्यमंत्री रही थी। ठीक है फ्रेंड्स, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। बिहार के प्रथम मुख्यमंत्री कौन थे फ्रेंड्स? बिहार के प्रथम मुख्यमंत्री कौन थे फ्रेंड्स? आपको राइट आंसर इसकी बतानी है। फ्रेंड्स, बिहार के प्रथम मुख्यमंत्री जो थे वो थे श्री कृष्ण सिंह। कौन थे फ्रेंड्स? श्री कृष्ण सिंह जो है वह बिहार के प्रथम मुख्यमंत्री थे। ठीक है फ्रेंड्स, क्या थे? श्री कृष्ण जो है सिंह जो है वह बिहार के प्रथम मुख्यमंत्री थे। इन्होंने जो है उन्नीस सौ छियालीस से उन्नीस सौ इकसठ तक जो है इनकी जो है कार्यरत रहे थे मुख्यमंत्री के पद पर। और फ्रेंड्स, ये भी एक क्वेश्चन बनता है कि बिहार में सबसे लंबे अब लंबे अवधि तक जो है मुख्यमंत्री पद पर कौन रहे? तो इसकी राइट आंसर भी हो जाएगी श्री कृष्ण सिंह। श्री कृष्ण सिंह जो है वह बिहार के सबसे लंबे समय तक जो है वह मुख्यमंत्री रहे थे। ठीक है फ्रेंड्स, तो यहाँ पे ईस्वी भी देख सकते हैं, ये जो है उन्नीस सौ छियालीस से जो है उन्नीस सौ इकसठ तक रहे थे। ठीक है फ्रेंड्स, चलिए इसकी नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं।
बिहार के प्रथम राज्यपाल कौन थे? जी हाँ फ्रेंड्स, आपको बताना है बिहार के जो है वह प्रथम राज्यपाल पूछी जा रही है। क्या पूछी जा रही है? प्रथम राज्यपाल पूछी जा रही है। इसकी राइट आंसर होगा फ्रेंड्स जयराम दास दौलता दौलत राम। जी हाँ फ्रेंड्स, इसकी राइट आंसर हो जाएगी जयराम दास दौलता राम। ठीक है फ्रेंड्स, तो प्रथम राज्यपाल जो है जयराम दास दौलत राम। ठीक है फ्रेंड्स, चलिए नेक्स्ट Question देख लेते हैं। नेक्स्ट Question जो है फ्रेंड्स, बिहार की प्रथम हिंदी फिल्म कौन सी थी? ठीक है फ्रेंड्स, यहाँ पे पूछी जा रही है हिंदी फिल्म के बारे में, जो कि बिहार की, बिहार से रिलेटेड यहाँ पे अच्छी खासी Question आ रही है जो कि पूछी जा रही है। बिहार की प्रथम हिंदी फिल्म कौन सी थी फ्रेंड्स? तो हिंदी फिल्म जो है वह कल हमारा है। ठीक है फ्रेंड्स, आपको बताना है। देख सकते हैं यहाँ पे जो है बिहार की प्रथम जो है हिंदी फिल्म कल हमारा है। ठीक है फ्रेंड्स, चलिए नेक्स्ट Question जो है वह आधुनिक बिहार का प्रथम विश्वविद्यालय कौन सा था? तो आपको बताना है। तो पटना विश्वविद्यालय जो है वह आधुनिक बिहार का जो है प्रथम विश्वविद्यालय था। ठीक है फ्रेंड्स, चलिए नेक्स्ट Question है फ्रेंड्स, बिहार का प्रथम मैथिली फिल्म कौन सा था फ्रेंड्स? हाँ फ्रेंड्स, आपको बताना है बिहार का प्रथम जो है मैथिली फिल्म क्या पूछी जा रही है, मैथिली फिल्म जो है बिहार की प्रथम कौन सी थी? तो कन्यादान। कन्यादान जो है वह बिहार की प्रथम मैथिली फिल्म थी। ठीक है फ्रेंड्स, चलिए नेक्स्ट Question देखते हैं। बिहार का सबसे बड़ा जिला जनसंख्या वाला कौन सा है? ठीक है फ्रेंड्स, आपको यहाँ पे बताना है सबसे बड़ा जिला जो है जनसंख्या वाला पूछा जा रहा है। बिहार की सबसे बड़ी जिला जो है वह जनसंख्या वाला कौन सा है? तो पटना जिला जो है सबसे ज़्यादा जो है यहाँ पे जनसंख्या है। ठीक है फ्रेंड्स, चलिए नेक्स्ट Question देख लेते हैं। बिहार का प्रथम हिंदी समाचार कौन सा है? ठीक है फ्रेंड्स, यहाँ पे पूछी जा रही है बिहार की प्रथम हिंदी समाचार पत्र कौन सा है। ठीक है फ्रेंड्स, ऊपर में आपको अंग्रेजी के बारे में पूछी गई थी, अंग्रेजी जो है वह समाचार पत्र कौन सा था, यहाँ पे पूछी जाए बिहार का प्रथम हिंदी समाचार पत्र जो है वह कौन सा था, तो इसकी राइट आंसर हो जाएगी फ्रेंड्स बिहार बंधु। जी हाँ फ्रेंड्स, बिहार बंधु के नाम से जो है वह सबसे पहला जो है हिंदी समाचार पत्र जो है वह प्रकाशित की गई थी। ठीक है फ्रेंड्स, चलिए नेक्स्ट Question देख लेते हैं। बिहार का प्रथम दूरदर्शन केंद्र कहाँ पे स्थापित हुआ था? जी हाँ फ्रेंड्स, आपको बताना है बिहार की प्रथम दूरदर्शन केंद्र पूछी जा रही है कहाँ पे स्थापित हुआ था फ्रेंड्स? तो मुजफ्फरपुर में। कहाँ पे स्थापित हुआ फ्रेंड्स? मुजफ्फरपुर में जो है इसकी स्थापना हुई थी। चलिए नेक्स्ट Question जो है फ्रेंड्स, बिहार का प्रथम खुला विश्वविद्यालय कौन सा है? जी हाँ फ्रेंड्स, आपको बताना है खुला विश्वविद्यालय पूछा जा रहा है। बिहार का प्रथम खुला विश्वविद्यालय कौन सा है? नालंदा विश्वविद्यालय जो है वह बिहार का जो है खुला विश्वविद्यालय है। ठीक है फ्रेंड्स, इसकी राइट आंसर हो जाएगी। चलिए नेक्स्ट Question देख लेते हैं। बिहार का सबसे छोटा जिला क्षेत्रफल वाला कौन सा है? जी हाँ फ्रेंड्स, ऊपर आपको जो बड़ा जिला पूछा जा रहा था जो कि पटना था, और यहाँ पे छोटा जिला पूछा जा रहा था तो कौन सा हो जाएगा फ्रेंड्स? शिवहर। शिवहर जो है वह सबसे छोटा जिला है फ्रेंड्स। ठीक है फ्रेंड्स, चलिए नेक्स्ट Question है, बिहार का राष्ट्रीय पर्व कौन सा है? ये आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करना होगा। ठीक है फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं यहाँ पे हमने एक Question आज की डाली है जो कि Question ऑफ the day होगी।
बिहार की राष्ट्रीय पर्व कौन सी है? अगर आपने लास्ट तक वीडियो देखी है तो प्लीज़ इसका राइट आंसर जो है आप कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर कीजिएगा। फ्रेंड्स, आज के लिए जो है इतना ही क्वेश्चन था। कल हम फिर इसी टाइम में इसी वक्त जो है इस तरह की क्वेश्चन लेके आएंगे। अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से करके बेल आइकन घंटी जरूर प्रेस करिए ताकि कल इसी टाइम जो है आपको इस तरह की नोटिफिकेशन मिल जाए। तो चलिए फ्रेंड्स, आज के लिए धन्यवाद, मिलते हैं फिर अगली वीडियो में।